कि होली हुड़दंग में शराबी जा रहा था पिए, रंग बदरंग में अजीब होड़ देता है। और आगे बढ़कर टकराया एक भैंस से वो, माफ करना बहन जी हाथ जोड़ देता है। और फिर आगे एक मोटी महिला से टकराया, गिरा और बोतल वहीं पे तोड़ देता है। और आगे बढ़कर बोला जाने किसकी है भैंस, बांध के न रखता खुली ही छोड़ देता है।
संदीप अनुरागी जी ने कई श्रेष्ठ छंद लिखे हैं। उनका रचना कर्म हास्य का भी है। जितने कुशल वो पारंपरिक आलंकारिक काव्य सृजन में वो महारत जिन हासिल है, वैसे उतने ही अच्छे वो हास्य के महारथी हैं और उससे कहीं अच्छे वो एक श्रेष्ठ संचालक हैं। आइए हम संदीप अनुरागी जी की, अ, का कवि रूप आपके समक्ष उसका दर्शन करें। मैं संदीप अनुरागी जी को आवाज़ दे रहा हूं कि वो आएँ और इस क्रम को आगे बढ़ाएं।
बहुत बहुत धन्यवाद। आप सबकी उपस्थिति को प्रणाम। और कुछ पंक्तियां पढ़ना चाहता हूं, सुनिए, आप सबका आशीर्वाद मिले। बहुत ही श्रेष्ठ रचनाकार आदरणीय प्रवीण शुक्ल गोबर गणेश जी समुपस्थित हैं, उनका हार्दिक स्वागत अभिनंदन है। आइए चार पंक्तियां पढ़ता हूं साहब। एक बार एक नेताजी ने अपना नेत्रदान किया तो क्या प्रतिक्रिया हुई, पंक्तियां सुनिएगा। इन नेत्रदान शिविर लगा हुआ था एक बार, नेत्रदान किए एक पार्टी के नेता हैं। नेत्रदान शिविर लगा हुआ था एक बार, नेत्रदान किए एक पार्टी के नेता हैं। और वही आंख फिर एक अंधे के लगाई गई, डॉक्टर जो कि एक सफल विजेता हैं। और कुछ देर बाद होश में आया मरीज जब, डॉक्टर फिर उसकी परीक्षा लेता है। और सर्जन ने कहा दिखाई दिया, बोला है मरीज, कुर्सी के अलावा कुछ दिखाई नहीं देता है। तो ऐसी ऐसी स्थितियां होती हैं साहब। एक बार हम ट्रेन के सफ़र में जा रहे थे, दो आदमी बैठे आमने सामने बात कर रहे थे। एक घटना घटती है, आनंद लीजिएगा कि ट्रेन के सफ़र में दो यात्री आमने सामने थे। घटना घटी थी जो मैं उसे बतलाता हूँ।
कि ट्रेन के सफर में दो यात्री आमने सामने थे, घटना घटी थी जो मैं उसे बतलाता हूँ। और दोनों एक दूसरे को देख रहे एक टक, आगे जो हुई है बात उसको सुनाता हूँ। तो एक ने कहा कि आप इतनी देर से जो कहते हैं, मैं तो बहरा हूँ, सुन नहीं पाता हूँ। और दूजे ने कहा कि आपको गलत फहमी है, मैं तो मुंह में धरा ये चिंगम चबाता हूँ। ऐसी ऐसी स्थितियां होती हैं साहब। चार पंक्तियां पढ़ता हूँ। होली का माहौल था और एक आदमी शराब के नशे में झूमते हुए जा रहा है और एक घटना घटती है, आनंद लीजिएगा कि होली हुड़दंग में शराबी जा रहा था पिए, कि होली हुड़दंग में शराबी जा रहा था पिए, रंग बदरंग में अजीब होड़ देता है। कि होली हुड़दंग में शराबी जा रहा था पिए, रंग बदरंग में अजीब होड़ देता है। और आगे बढ़कर टकराया एक भैंस से, वो माफ करना बहन जी हाथ जोड़ देता है। और फिर आगे एक मोटी महिला से टकराया, गिरा और बोतल वहीं पे तोड़ देता है। और आगे बढ़कर बोला जाने किसकी है भैंस, बांध के न रखता खुली ही छोड़ देता है। आइए चार पंक्तियां साहब और पढ़ता हूं। जब कोई नेता वास्तव में पांच साल बाद सिर्फ वोट मांगने के लिए गांव आता है, इसके बाद जनता का दुख दर्द नहीं समझता, तब मैंने एक बिंब बनाया, एक चित्र खींचा कि एक नेताजी वोट मांगने गए तो क्या प्रतिक्रिया हुई, आनंद लीजिएगा। कि एक नेता वोट मांगने के लिए गांव आए, रघु का मकान कौन पता लगवाया है। एक नेता वोट मांगने के लिए गांव आए, रघु का मकान कौन पता लगवाया है। और रघु एक डंडा लिए कुत्ते की पिटाई करे, यह दृश्य देख के दिमाग चकराया है। तो बोले रघु भाई इसे इतना क्यों मारते हो, यह हाल मैं तो कुछ समझ न पाया है। और रघु ने जवाब दिया ऊपर उठा के सिर, यह कुत्ता आज पांच साल बाद आया है। साहब एक दिन मैं बाराबंकी कचहरी पहुंचा और देखा कि एक भिखारी बैठा हुआ बाबूजी से भीख मांग रहा था और क्या बातचीत हो रही थी, आनंद लीजिएगा। चार पंक्तियां पढ़ता हूं। एक भीख मंगा बाबूजी से मांगने लगा कि अल्लाह के नाम दस रुपए दे दीजिए।
एक भिख मंगा बाबूजी से मांगने लगा कि अल्लाह के नाम दस रुपए दे दीजिए। और बाबूजी बोले कि हट्टा कट्टा है तुम्हारी देह, भीख मांगते हुए जरा शर्म कीजिए। और दस के बदले में दूंगा बीस रुपए मैं तुम्हें, चलो मेरे घर और कुछ काम कीजिए। और उस भिख मंगे ने पलट के जवाब दिया, बैठो मेरे साथ रुपए पचास लीजिए। साहब, एक हमारे मित्र हैं लल्लू जी, बहुत श्रेष्ठ रचनाकार हैं। तो एक दिन मैं लल्लू जी के घर गया, तब चार पंक्तियां पढ़ता हूं, आनंद लीजिएगा। जब मैं उनके घर गया तब चार पंक्तियां पढ़ता हूं, सुनिएगा। लल्लू ने कहा कि मैडम शरबत बनाना, नींबू है नहीं बताना, होशियार डाल दीजिए। कि लल्लू ने कहा कि मैडम शरबत बनाना, नींबू है नहीं बताना, होशियार डाल दीजिए। और अनुरागी आए इन्हें शरबत पिलाया जाए, कोमलिए हाथों का वो प्यार डाल दीजिए। तो बोल पड़ी भाभी नींबू लाए ना बाजार से हो, कहते क्या खाक बार बार डाल दीजिए। और लल्लू ने कहा कि सौ नींबुओं का दम भरा है, थोड़ा नया वाला बिम बार डाल दीजिए। और साहब एक घटना से आपको और जोड़ता हूं। एक बार हम और लल्लू जी एक कवि सम्मेलन को जा रहे थे, तब चार पंक्तियां पढ़ता हूं। लल्लू जी ने कहा अनुरागी रुकिए, थोड़ा दाढ़ी बनवा लें। मैंने कहा ठीक है। साहब वो नाई की दुकान पर पहुंचे और दाढ़ी बनवाने के लिए तब एक घटना घटती है, आनंद लीजिएगा। एक दिन लल्लू गए सेविंग कराने हेतु, एक दिन लल्लू गए सेविंग कराने हेतु, नाई था प्रसन्न चित खूब हर्षाया है। और नमस्कार होने के तुरंत बाद कुर्सी पे लल्लू को बिठाया और लोशन लगाया है। तो उसी समय लल्लू जी ने नाई से सवाल किया, क्या तुमने कभी गधे की हजामत बनाया है? और मुस्करा के नाई ने जवाब दिया लल्लू जी को, नहीं सरकार, आज पहला मौका आया है। बहुत बहुत धन्यवाद।